हेलो my dear friends, मैं Ankit Sharma infinity Classes में आप सब लोगों का welcome करता हूं। आज की जो वीडियो है अपन बात करने वाले हैं active and passive voice के बारे में। दरअसल active and passive voice ये हमारा llb में भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जो हमारा legal language में आता है। इसके साथ ही टेंथ ट्वेल्थ और जो कॉम्पिटेटिव एंट्रेंस एग्जाम्स होते हैं, वन डे एग्जाम्स होते हैं, एसएससी वगैरह होता है, उसमें भी ये इंपॉर्टेंट काम करता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों active voice क्या होता है। active voice का मतलब जिसमें हम एक्टिव मतलब डायरेक्टली कोई बात करते हैं, जैसे आ, वह स्कूल जाता है, है ना, तो ही गोज टू स्कूल, यानी कि इसमें जो हमने कौन जाता है स्कूल, यहाँ पे बात करते हैं कौन जाता है, यानी कि स्कूल जा रहा वह, यानी कि सब्जेक्ट को इसमें इंपॉर्टेंस दिया जाता है। यानी कि यहाँ पर हमने लिखा है कि इंपॉर्टेंस टू सब्जेक्ट, यानी कि सब्जेक्ट को यहाँ पर इंपॉर्टेंस दिया जाता है। और जबकि passive voice में जो इम्पोर्टेंस दिया जाता है वो दिया जाता है ऑब्जेक्ट को, यानी कि object to importance to object, ठीक है। तो ये हमारा active voice है। active voice में हम सीधे बात करते हैं कि वह स्कूल जाता है। यहाँ पर passive voice में हम बात करते हैं कि स्कूल उसके द्वारा जाया गया, है ना। तो इस प्रकार के हम लोग यहाँ पे बात करते हैं। अगर हम बात करें दोस्तों कि आ, जो पार्ट्स ऑफ सेंटेंसेस होते हैं, सेंटेंस के मेनली थ्री पार्ट्स होते हैं, जैसे सब्जेक्ट होता है, वर्ब होता है, ऑब्जेक्ट होता है, यानी कि इसको हिंदी में कहते हैं कर्ता, क्रिया और कर्म। तो दोस्तों ये तीन चीजें हमारी होती हैं। तो अब जैसे आ, मैंने एग्जाम्पल लिया हूँ, the driver is driving a taxi, यानी कि जो ड्राइवर है, चालक टैक्सी चलाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ड्राइवर है, ड्राइवर यहाँ पर होता है हमारा सब्जेक्ट, ठीक है। और जो ड्राइविंग है, ड्राइविंग को बोलते हैं कर क्या है, ड्राइवर कर क्या रहा है, ड्राइविंग कर रहा है, ड्राइविंग यहाँ पर होता है हमारा वर्ब, यानी कि क्रिया, कौन सी क्रिया वो कर रहा है। और यहाँ पर होता है हमारा टैक्सी, वो कर्म क्या कर रहा है, किसको चला रहा है, है ना। तो ये होता है। अब ये हमारा active voice है कि ड्राइवर टैक्सी चला रहा है, और यहाँ पर बात करेंगे टैक्सी ड्राइवर के द्वारा चलाई गई, है ना। तो इसको अब हम जैसे बात करते हैं, ट्रांस कन्वर्ट करेंगे तो आ टैक्सी, यानी कि जो ऑब्जेक्ट था, जैसे मैंने यहाँ पे बताया था importance to object, passive voice में ऑब्जेक्ट को महत्व दिया जाता है, जबकि active voice में सब्जेक्ट को महत्व दिया जाता है, है ना। तो ये active voice है, यहाँ पे सब्जेक्ट को महत्व दिया गया था, और passive voice को जब निर्माण करेंगे तो टैक्सी को यहाँ पर महत्व दिया जाएगा। तो a taxi is being driven by the driver, ये is being driven third form ये कैसे आती है, ये चीज का आ, हम आगे चर्चा करेंगे, ये खाली ऐसे ही आपको बताया जा रहा है। यानी कि एक टैक्सी यहाँ पर आ गया, आ गया सब्जेक्ट बन गया, ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट बन गया, और ड्राइवर का जो सब्जेक्ट था वो ऑब्जेक्ट बन गया। तो जो सब्जेक्ट है, active voice का जो सब्जेक्ट है वो तो बन जाता है ऑब्जेक्ट, और active voice का जो ऑब्जेक्ट होता है ए टैक्सी, वो बन जाता है यहाँ पर पे सब्जेक्ट, ठीक है। बाकी बीच की जो चीज है वो ऐसी के ऐसे ही रहती हैं, बस इसके अंदर में थर्ड फॉर्म का यूज होता है। ये आपने मेन बात ध्यान देनी है, कोई भी active voice को हम passive voice में चेंज करेंगे वहां पर हमने थर्ड फॉर्म ही यूज करनी है, ठीक है फ्रेंड्स। सो फ्रेंड्स, जैसे कि अभी हमने बात की थी कि जो active voice का सब्जेक्ट है वो ऑब्जेक्ट हो जाता है और ऑब्जेक्ट जो है वो सब्जेक्ट हो जाता है, तो वहां पर क्या होता है, जो प्रोनाउन होता है प्रोनाउन का स्थान बदलते समय उनका रूप भी एक्टिव तथा passive voice में अपने आप ही बदल बदल जाता है। जैसे यहाँ पर हम बात करेंगे active voice में सब्जेक्ट के स्थान पर सर्वनाम यानी कि प्रोनाउन। जैसे अगर कोई सब्जेक्ट active voice में आई होता है तो वहां पर passive voice में वो बाई मी हो जाता है, यानी कि आई का मी हो जाता है उसका। जो active voice का ये सब्जेक्ट है ये passive voice का में ऑब्जेक्ट बन जाएगा, यानी कि मेरे द्वारा ये किया गया। और वी जो होता है, वी का हो जाता है बाई अस, यू का हो जाता है बाई you और ही का हो जाता है बाई हिम। और इसी प्रकार से हमारा जो हो जाता है शी का हो जाता है बाई हर और दे का हो जाता है बाई देम। और जैसे ये समवन है, समवन जो है ये नॉन नॉन डिफाइंड होता है, ये परिभाषित नहीं होते हैं, तो ये एज it is रहते हैं। और इसमें जैसे एनी वन होता है, समवन के जगह अगर एनी वन होता है तो इसको ओमिट कर दिया जाता है, छोड़ दिया जाता है, एवरी वन को भी छोड़ दिया जाता है। अब जैसे यहाँ पर अगर कोई नाउन आ जाती है तो नाउन का क्या मतलब होता है, अगर कोई नाउन होती है आ, जैसे Ram is going to school, है ना, तो राम विद्यालय जा रहा है, तो राम क्या होता, यानी कि विद्यालय राम के द्वारा जाया गया। अगर कोई सब्जेक्ट नाउन होता है, जैसे कि मैंने पहले बताया हुआ था आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन प्रोनाउन वगैरह बताया गया था कि noun is a name of a person, place और थिंग्स, यानी कि किसी व्यक्ति के नाम या किसी वस्तु आदि को हम क्या कहते हैं, नाउन कहते हैं। तो नाउन के से अगर कोई सब्जेक्ट स्टार्ट होता है तो वो ऐसा का ऐसा ही रहेगा, तो यहाँ पर कोई भी चेंज नहीं होगा। एज it is यहाँ पे मैंने लिखा है कि जैसे राम के द्वारा राम विद्यालय जाता है, राम के द्वारा विद्यालय जाया गया, तो राम तो राम ही रहेगा, यानी कि नाउन एज it is रहेगी। यहाँ पर मैं ये बताना चाहता हूँ। अब यहाँ पर हम बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ लेके आए हैं, जैसे ये है passive voice का टेंस वाइज चार्ट। देखिए जो passive voice बनाते हैं, जैसे प्रेजेंट, इसके लिए आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि जो टेंसेस होते हैं हमारे वो क्या होते हैं। तीन प्रकार के टेंस होते हैं, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर, है ना, और उनके इंडेफिनिट होता है, फिर कॉन्टिन्यूअस होता है, फिर परफेक्ट होता है, परफेक्ट कंटिन्यूअस होता है। तो इन चीज़ों की आपको जानकारी होनी चाहिए, यानी कि टेंसेस आपको पढ़ने चाहिए, तभी ये कर पाओगे। तो फिलहाल मैं ये बता बता दे रहा हूँ। तो यहाँ पर टेंसेस मैंने लिखा है, ये प्रेजेंट टेंस है। प्रेजेंट का अगर कोई active voice प्रेजेंट इंडेफिनिट में दी गई हो तो वो कैसे बनाई जाएगी। प्रेजेंट इंडेफिनिट में कोई passive voice दी गई हो तो वो passive voice is am are वहां पर लगता है। प्रेजेंट इंडेफिनिट की बात कर रहा हूं, passive voice में, active voice में इज आर एम नहीं लगता है ना। तो अग, अगर उसकी हम passive voice बनाएंगे तो is am are plus verb की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। जैसे सेंटेंस मैंने लिखा है ही ईट्स अ मैंगो, यानी कि वह आम खाता है। चूंकि एसर्टिव सेंटेंस है, एस ई आई एस का प्रयोग होता है, सिंगुलर नंबर है। तो यहाँ पर हम इसको passive voice में कैसे चेंज करेंगे। passive voice ये मैंने नीचे बनाया हूँ, आ मैंगो, क्योंकि active voice का जो मैंने बताया था ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पर क्या बन जाता है, सब्जेक्ट बन जाता है, ठीक है। और उसके बाद ये जब हम प्रेजेंट इंडेफिनिट को passive voice में चेंज करते हैं तो इज का प्रयोग होता है, ठीक है। और जो हमारी वर्ब होती है, वर्ब एज इट इज हो जाती है, लेकिन वो थर्ड फॉर्म में उसका प्रयोग करते हैं, और बाय हिम, यानी कि active voice का जो सब्जेक्ट है वो यहाँ पर passive voice में ऑब्जेक्ट बन गया है। तो am a mango is eaten by him, ठीक है। और यहाँ पर अपन बात करेंगे प्रेजेंट कंटिन्यूस में अगर कोई active voice दी गई हो तो is am are plus being का यूज करेंगे कॉन्टिन्यूस में। जहां भी कॉन्टिन्यूस आ जाता है वहां पर बीइंग का ही यूज किया जाता है, ये आपने ध्यान देने वाली बात है। और थर्ड की वर्ब की थर्ड फॉर्म ही लगती है। जैसे एक मैंने active voice यहाँ पे लिखा हूँ, he is eating a mango, यानी कि वह मैंगो खा रहा है। अ मैंगो यानी कि जैसे कि बताया गया है, फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ, इसका ऑब्जेक्ट जो है यहाँ पर सब्जेक्ट आ जाएगा और जो इसका सब्जेक्ट होता है वो passive voice में ऑब्जेक्ट बन जाता है। तो a mango is being eaten by him, ठीक है, तो ऐसे यहाँ पर बन जाता है। देन हम बात करेंगे फ्रेंड्स प्रेजेंट परफेक्ट की। तो प्रेजेंट परफेक्ट में आ, कोई सेंटेंस होता है उसको चेंज करेंगे तो हैज बीन लग जाएगा और हैव बीन लग जाएगा, देन वर्ब की थर्ड फॉर्म। जैसे प्रेजेंट परफेक्ट में मैं एक सेंटेंस लिखा हूं, he has eaten a mango, यानी कि a mango has been eaten by him. इसका ऑब्जेक्ट जो है यहाँ पर सब्जेक्ट बन गया और active voice का सब्जेक्ट जो है ऑब्जेक्ट बन गया। बाकी सेम, बहुत इजी है, ज़्यादा मतलब ध्यान देने की ज़रूरत है, एक बार में क्लियर हो जाएगा। तो अब हम बात करेंगे दोस्तों पास्ट की। अगर पास्ट इंडेफिनिट में कोई सेंटेंस है तो वो वाज वर में बनेगा, है ना। तो जैसे वाज वर प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, थर्ड फॉर्म तो सभी में यूज करनी है, ये आपने ध्यान देने वाली बात है। तो मैंने एक सेंटेंस लिखा हूं, ही एट अ मैंगो, यानी कि उसने आम खाया या वह आम खाता था। तो ए मैंगो was eaten by him, यानी कि आम उसके द्वारा खाया गया। A mango was eaten by him. और अगर सेंटेंस होता है पास्ट कंटिन्यूअस में तो वॉज वर प्लस बीइंग लग जाएगा। अगर मतलब कोई सेंटेंस होता है पास्ट कंटिन्यूअस में, पास्ट कंटिन्यूअस में नॉर्मली वॉज वर लगता है, जब इसको passive voice में चेंज करते हैं तो बीइंग साथ में लग जाता है। तो जैसे active voice में मैंने यहाँ पे लिखा है कि he was eaten a mango, जो प्रेजेंट ये पास्ट कंटिन्यूअस का सेंटेंस है, इसको हमने passive voice में चेंज करना है। हम कैसे चेंज करेंगे? A mango was being eaten by him. ये llb का legal language का पेपर होता है, उसमें आता है, प्लस टेंथ ट्वेल्थ में भी बोर्ड क्लासेस में ये आता है। वो छोटा सा है, ये एक वीडियो है, यानी कि one class active and passive voice खल्लास, यानी कि एक ही क्लास में ये आपका active and passive voice खल्लास कर, हो जाएगा आज आपका। अब हम दोस्तों बात करेंगे, अगर कोई सेंटेंस हमारा active voice जो है पास्ट परफेक्ट में दी जाती है तो वो हैड बीन लग जाता है वहां पे। पास्ट परफेक्ट में हैड का यूज करते हैं और उसकी passive voice बनाते समय बीन का यूज कर दिया जाता है। तो और थर्ड फॉर्म तो सभी में लगनी है। जैसे active voice मैंने यहाँ पे दिया है, he had eaten a mango, तो a mango had been eaten by him, यानी कि आम जो है किसके, उसके द्वारा खाया गया। तो अब हम बात करेंगे दोस्तों फ्यूचर की। तो चलिए फ्यूचर की तरफ चलते हैं। अगर कोई active voice जो होती है वो फ्यूचर इंडेफिनिट में दी गई होती है, जैसे कि फ्यूचर इंडेफिनिट में आप जानते हैं विल और शैल का प्रयोग किया जाता है active voice में, है ना। तो वहां पर passive voice में जब चेंज करते हैं तो will be और शैल बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज हम लोग कर लेते हैं। तो जैसे मैंने active voice में एक सेंटेंस लिखा है, he will eat a mango, वह एक आम खाएगा, तो एक आम उसके द्वारा खाया जा, जाएगा। तो यहाँ पर ये इसका मतलब होता है, यानी कि इसका जो ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पर सब्जेक्ट बन जाता है, यानी कि a mango will be eaten by him, ठीक है। और बात करेंगे फ्यूचर कंटिन्यूस। फ्यूचर कंटिन्यूस के अंदर में passive voice को नहीं बनाया जाता। अब बात करेंगे हम दोस्तों फ्यूचर परफेक्ट की। तो फ्यूचर परफेक्ट में हम अगर कोई सेंटेंस हमारा फ्यूचर परफेक्ट में दिया गया होता है तो फ्यूचर परफेक्ट में will have shall have का यूज किया जाता है, और उसको हमने passive voice में चेंज करना होता है तो कैसे करते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है कि he will have eaten a mango, ठीक है, तो ये active voice है, तो a mango will have been eaten by him. तो इस प्रकार से हमारी ये जो passive voice है ये यहाँ पर बन जाती है। तो I think आप सभी लोगों को जो है ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि active voice को passive voice में किस प्रकार से चेंज करना है।
तो फ्रेंड्स वहां पर आपने जो अपने कॉन्सेप्ट क्लियर किए हैं, इसके अलावा कुछ एक सेंटेंसेस ऐसे आते हैं जो आपने आ, मतलब कंफ्यूज ना हो, इसलिए मैं थोड़ा सा इसको आगे लेके चल रहा हूँ। मैंने पहले ही बताया है कि एक क्लास एक्टिव एंड वॉइस खल्लास। तो यहाँ पर प्रेजेंट इंडेफिनिट में passive voice को किस प्रकार से बनाया जाता है, तो एक सेंटेंस दिया गया है जो कि नाउन से स्टार्ट हुआ है, है ना। द बर्ड्स की क्या होती है, नाउन होती है। तो द बर्ड्स, तो द बर्ड्स और ये active voice का सब्जेक्ट भी है। तो द बर्ड्स का मतलब जैसे मैंने पहले बताया था, क्या बताया था कि नाउन अगर होता है वो एज इट इज रहता है, चेंज नहीं होता है, ठीक है। तो the birds do not eat the grains, ठीक है। तो ये जो इसका सब्जेक्ट है passive voice में ऑब्जेक्ट बन गया। तो the grains are not eaten by the birds, is इसलिए नहीं आया क्योंकि ये प्लूरल नंबर है और प्लूरल नंबर में आर का यूज होता है और नॉट ऐसा ही रहता है और थर्ड फॉर्म का प्रत्येक passive voice में यूज किया जाता है। तो जैसे अभी फिर से एक बार रिपीट मैं कर दे रहा हूं, the birds do not eat the grains, the grains are not eaten by the birds, ठीक है। सेकंड सेंटेंस में अपन बात करने जा रहे हैं दोस्तों, आ, जैसे आ, कुछ प्रश्नवाचक होते हैं हमारे सेंटेंस, जैसे does he wear the clothes, है ना। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट जो है हमारा कहाँ चेंज होता है, इस आर एम में होता है। तो डज के स्थान पर हमारा आ गया आर, इनके are the clothes weared by him, wear चूंकि ये सब्जेक्ट ही है, ही का हिम हो जाएगा, बाय हिम हो जाता है ना, अभी टेबल में हमने देखा था। तो why do you call him, अब ये इस प्रकार का भी आ जाता है कोई सेंटेंस की, तो जब डब्ल्यू एच वर्ड से कोई शुरू होता है तो कैसे उसको हम लोग चेंज करते हैं। तो यहाँ पे देखते हैं कि why do you call him, तो वाई एज इट इज रहेगा क्योंकि क्वेश्चन किया गया है, और डू के स्थान पर इज आ जाएगा क्योंकि present indefinite is R M में चेंज होता है, और ही यानी कि जो इसका ऑब्जेक्ट है यहाँ पर सब्जेक्ट हो जाएगा, हिम का ही हो जाएगा, है ना। और कॉल्ड बाय यू, क्योंकि यू तो एक ऑब्जेक्ट ही है और ऑब्जेक्ट हमेशा ऑब्जेक्ट ही रहता है, ठीक है। हालांकि ये इसका सब्जेक्ट है और यहाँ पर सब्जेक्ट इसका यू का यू ही रहता है, इसका ऑब्जेक्ट भी यू होता है, ठीक है। तो ये मत समझना कि यू यू ऐसा ही रह गया, यू का ऑब्जेक्ट यू ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आई थिंक ये आपको क्लियर हुआ होगा प्रेजेंट इंडेफिनिट में passive voice को कैसे हम लोग चेंज करते हैं, ठीक है। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, लेकिन स्क्रीनशॉट लेने का कोई बेनिफिट नहीं होगा जब तक कि आप उसको पूरा समझ ना लें। सो फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे प्रेजेंट कंटिन्यूस में passive voice को बनाना। प्रेजेंट कंटिन्यूस में passive voice को कैसे बनाया जाता है। तो मैंने एक active voice लिखा है कि I am writing a letter. अभी तक ये आप समझ ही गए होंगे कि जो active voice का ऑब्जेक्ट होता है वो passive voice में सब्जेक्ट बन जाता है, ठीक है। और active voice का जो सब्जेक्ट होता है passive voice में वो ऑब्जेक्ट बन जाता है। ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। तो अब मैं ये बात बार बार ना बोल करके डायरेक्टली मुद्दे पर आता हूं। तो I am writing a letter, so a letter is being written by me.
यहाँ पर अ लेटर यहाँ पे आ जाएगा is being written by me, क्योंकि, अ, कंटिन्यूस के जो passive voice में बीइंग लगा दिया जाता है और प्लस थर्ड फॉर्म। दूसरा सेंटेंस हम यहाँ पर देख पा रहे हैं कि, अ, हुम आर यू हेल्पिंग, तो यहाँ पर आएगा who is being helped by you, ठीक है। अगला जो सेंटेंस हम बात करेंगे who is making a noise. हालांकि इसको मैं एक बार अगर चाहोगे तो मैं एक बार क्लियर कर दूं। तो हुम यानी कि किसके दु-, मतलब, अ, तुमने किसकी सहायता की, है ना। अ, तो यहाँ पर हुम का हु आ जाएगा, is being helped by you, तुमने, तुम्हारे द्वारा किसकी सहायता की गई, तो ये एज इट इज रह जाएगा, क्योंकि हु अपने आप में, अ, कई जगह सेंटेंस में सब्जेक्ट भी माना जाता है, जैसे who is there, who is, अ, मतलब कॉलिंग you, कौन तुम्हें बुला रहा है, कौन है वहाँ, तो इस तरीके से। तो अब अगला जो सेंटेंस हम बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पर दिया हुआ है, मैं बता दूं आपको। अ, third sentence, who is making a noise, by whom is noise being made. यहाँ पे हु को बाय हुम लिख दिया जाता है, इज अ नॉइज बीइंग, क्योंकि प्रेजेंट कंटिन्यूस में बीइंग लग जाता है, ठीक है, और नॉइज एज इट इज रहता है मेड, ठीक है, ये क्लियर हुआ होगा। और फोर्थ सेंटेंस हमारा है, इसकी हम लोग बात करेंगे कि what are you doing here, तुम यहाँ क्या कर रहे हो। तो इसको हम ऐसे कैसे रहेगा, what is being done by you here. पांचवा sentence, what are you calling, why are you calling him, तो why is he called by you, why is he called by you, क्योंकि हिम का ही हो गया यहाँ पर, और आर है तो ही के अकॉर्डिंगली आर के स्थान पर सब्जेक्ट ही है, ही के अकॉर्डिंग इज लगेगा, और थर्ड फॉर्म ये होता ही होता है, ठीक है। अब दोस्तों हम बात करेंगे इनके अलावा कुछ इंपेरेटिव सेंटेंसेस होते हैं जिनमें इंपेरेटिव सेंटेंसेस को हमने passive voice में कन्वर्ट करना होता है। अब चूंकि legal language है या कोई बड़ा पेपर है उसके अंदर हमें सिंपल सेंटेंस तो आएंगे ही नहीं, तो इंपेरेटिव सेंटेंसेस क्या होते हैं सबसे पहले समझ लेते हैं। जो इंपेरेटिव सेंटेंस है वो हमारे started with first form of the verb, ये हमारे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से शुरू होते हैं इंपेरेटिव सेंटेंस। जैसे कॉल द पुलिस या कॉल द पियोन, तो ये कॉल क्या हुआ, first form of the verb हो गया, तो ये फर्स्ट फॉर्म से शुरू होते हैं। अब जब इनको passive voice में बनाते हैं, ट्रांसलेट करते हैं इनको passive voice में, तो सबसे पहले इसमें यहाँ पे आ जाता है let plus object plus be, यानी कि लेट के साथ में बी का यूज करते हैं passive voice में। प्लस नियम ये है कि passive voice में वर्ब की थर्ड फॉर्म तो लगती ही लगती है। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे दिया हूं, जैसे कॉल द पुलिस, है ना, पुलिस को बुलाओ। तो यहाँ पर हमने इसको passive voice में जैसे चेंज किया है, जैसे कि नियम के अनुसार लेट यहाँ पे आ गया, कॉल द पुलिस तो ऑब्जेक्ट पुलिस हो गया, तो ऑब्जेक्ट क्या बन जाएगा, passive voice में सब्जेक्ट बन जाएगा, ठीक है। और इसमें एक चीज ध्यान रखने वाली बात होती है कि यू इसमें साइलेंट माना जाता है। तो जैसे देख लेते हैं कॉल द पुलिस को कैसे बनाया है हमने, let the police called by you, यानी कि let the police called by you, you इसमें साइलेंट होता है। यहाँ पे भी मैंने लिखा हूं कि इन सेंटेंसेस में सब्जेक्ट यू माना जाता है, जिन सेंटेंसेस में सब्जेक्ट नहीं होता वहां पे यू माना जाता है इंपेरेटिव सेंटेंसेस में, ठीक है फ्रेंड्स। अभी हम बात करेंगे कुछ सेंटेंस इंपेरेटिव में प्लीज वाले आ जाते हैं, प्लीज डू दिस या प्लीज डोंट डू दिस, है ना, please help me, some times some types of sentences we are faced, तो हमारे द्वारा फेस्ड किए जाते हैं। तो जब प्लीज के स्थान पर हम दोस्तों बात करते हैं यू आर रिक्वेस्टेड। जब active voice में प्लीज हो तो passive voice में हम उसको यू आर रिक्वेस्टेड लिखते हैं, और प्लीज नॉट के स्थान पर हम लिखते हैं you are requested not to. ये पॉइंट टू बी नोटेड है। नॉट जो आता है रिक्वेस्टेड नॉट टू, यानी कि रिक्वेस्टेड के बाद में नॉट लिखा जाता है, प्लीज नॉट के स्थान पर you are requested not to. अभी अपन एग्जाम्पल की बात करते हैं, तो जैसे आ, कुछ एक एग्जाम्पल्स हम दिए हैं, आ, जैसे डोंट ब्रेक द डोर, दरवाजे को मत तोड़ो, ये इंपेरेटिव सेंटेंस है। तो अब इसको passive voice में हमने चेंज करना है, let the door not to be broken by you, यानी कि जैसे कि मैंने नियम बताया है यहाँ पर कि इंपेरेटिव सेंटेंस को पहले लेट से शुरू करते हैं, फिर ऑब्जेक्ट लगाते हैं, फिर बी लगाते हैं, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। तो ये नियम है, इसलिए ये वाली जो सीरीज है, ये वाली जो लाइन है, आपने बहुत अच्छे से याद कर लेने वाली लाइन है। तो यहाँ पर जैसे सेंटेंस मैंने दिया था डू नॉट, यानी कि डोंट ब्रेक द डोर या do not break the door, तो यहाँ पे आ जाएगा लेट द डोर, लेट यहाँ पे आ ही जाता है अकॉर्डिंग टू रूल, और जो ऑब्जेक्ट आ जाता है वो सब्जेक्ट बन जाता है। क्या तोड़ा गया है यहाँ पे, डोर तोड़ा गया, तो let the door not be broken by you, ठीक है। तो इस प्रकार से ये हमारे passive voice बन जाता है। जैसे अगला सेंटेंस देते हैं, call the servant, let the servant called by you, सीधा सीधा हो गया। अब हम बात करेंगे अगला सेंटेंस, लेट द, ये हो गया, सॉरी यहाँ पे आ गए, please don't do it, please don't do it, तो इसको हम passive voice में हमने चेंज करना है, you are requested not to do it, You are requested not to do it. तो इस प्रकार से हमारी Passive voice बन जाती है इंपेरेटिव सेंटेंसेस में। ठीक है फ्रेंड्स, तो दोस्तों कई बार ऐसे ऐसे सेंटेंसेस हमारे सामने आ जाते हैं जिनके active voice में ही दो सब्जेक्ट होते हैं, तो उस दशा में क्या करेंगे। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा भी हूँ कि अगर किसी वर्ब के दो ऑब्जेक्ट हों तो किसी भी ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाया जाता है, लेकिन ज़्यादातर डायरेक्ट ऑब्जेक्ट यानी कि जो निर्जीव होता है उसको सब्जेक्ट बनाना अच्छा रहता है। तो एग्जाम्पल मैं देता हूँ, जैसे दे लेंट हिम मनी, उन्होंने उसे पैसा दिया। तो यहाँ पे हिम भी एक ऑब्जेक्ट है active voice का और मनी भी ऑब्जेक्ट आ गया, तो दो ऑब्जेक्ट आ गया। तो इसको passive voice में कैसे बनाएंगे, यानी कि ही वाज लेंट मनी, यानी कि उसके द्वारा पैसा दिया गया या उसने पैसा दिया। दे लेंट हिम मनी, तो यहाँ पर हमने किसको सब्जेक्ट लिया, ही को सब्जेक्ट बना दिया। लेकिन इस तरीके के जो सेंटेंस होते हैं उसमें जैसे मैंने यहाँ पे लिखा भी है कि जो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है, क्या दिया गया है, मनी दिया गया है, तो money by money was lent to him. तो इस तरीके से ये जो निर्जीव ऑब्जेक्ट होता है वो बनाना, उसको सब्जेक्ट बनाना ज़्यादा अच्छा रहता है। ठीक है, हालांकि ये सेंटेंस भी बिल्कुल सही है, लेकिन ये भी सही है, ये ज़्यादा अच्छा लगता है जो क्योंकि ये मनी जो है डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है। ठीक है, अब हम आगे अगला जो हमारा सेंटेंस है उसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए, ही हैंडेड हर ए चेयर, इसमें भी दो सब्जेक्ट है, हर एंड चेयर। तो इसको कैसे बनाएंगे, a chair was handed to him by, handed to her by him. ठीक है, तो a chair was handed to her by him, तो ये सेंटेंस यहाँ पर ऐसे बन जाएगा क्योंकि दो सब्जेक्ट है इसमें, तो यहाँ पर हमने जो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है उसको सब्जेक्ट बना दिया passive voice में। और दूसरे तरीके से ऐसे बना सकते हैं इसको, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट जो होता है, जैसे यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट है हर, तो हर का इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया हमारा, हर को सब्जेक्ट बनाएंगे तो शी बनेगा, she was handed a chair by him, she was handed a chair by him, जो कि यहाँ पे ही का हिम हो जाएगा। आगे हम सेंटेंस की हम बात करेंगे, I promised my friend all help, यहाँ पे दो सब्जेक्ट बन गया। ठीक है, प्रोमिस किया दोस्त को और सबकी हेल्प करने के लिए, तो यहाँ पे इसको passive voice में हमने चेंज करना है। अगर हम इसको इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट से बनाते हैं तो ऐसे बनेगा, my friend was promised all help. लेकिन जैसे कि मैंने बताया कि इनडायरेक्ट जो होता है, जो मतलब डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है, निर्जीव होता है, उसको सब्जेक्ट बनाना ज़्यादा अच्छा होता है। तो यहाँ पर देखेंगे all help was promised to my friend, all help was promised to my friend, तो ये अच्छा भी लग रहा है। और आगे चलता हूं मैं, आ, ये देखते हैं, हु टॉट यू इंग्लिश, By whom was English taught to you. तो यहाँ पर हमने क्या किया है, जो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, जैसे इंग्लिश को पढ़ाया गया, यहाँ पे इसको हमने सब्जेक्ट बना दिया passive voice में, या दूसरा ऐसे बना सकते हैं इसको, by whom were you taught English, by whom were you taught English. यहाँ पे हमने जो मतलब इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है उसको हमने यहाँ पे सब्जेक्ट बना दिया passive voice में। तो I think ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हुआ होगा कि जब passive voice, जब active voice टू ऑब्जेक्ट के साथ हो तो उसको किस तरीके से passive voice में हमने उसको चेंज करना होता है। इसके अलावा अगर आप लोग थोड़ा कमेंट में करोगे तो मैं आपके लिए एक्सरसाइज भी प्रोवाइड कराऊंगा और उनको चेक करके व्हाट्सएप के माध्यम से आपको दे सकता हूँ। तो अब बात करते हैं आगे passive voice ऑफ क्वेश्चंस। जो क्वेश्चंस वाले passive voice होते हैं, मतलब active voice होते हैं, उनको passive voice में कैसे बनाया जाता है, एक बार फिर से हम यहाँ देख लेते हैं। active voice हमारा ये है कि डज ही लव you, तो इसको हमने बनाना है जैसे कि मैंने बताया कि प्रेजेंट इंडेफिनिट को इज आर एम में बनाते हैं, तो are you loved by him, तो यहाँ पे हमने इसको ये क्वेश्चन वाले हमारी passive voice हो जाते हैं। Are you are you teasing your sister, तो ये भी क्वेश्चन मार्क आ गया इसमें। तो is your sister, ये चूंकि प्रेजेंट कंटिन्यूअस का है तो यहाँ पर बनाएंगे इसको passive voice में, is your sister being teased by you. अब यहाँ पर जो थर्ड सेंटेंस है हमारा, हु टॉट यू इंग्लिश, ये हो जाता है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, by whom were you taught English, क्योंकि प्रेजेंट इंडेफिनिट जो होता है वो वॉज वर में चेंज किया जाता है passive voice में, नियम आपको पहले बता दिए गए हैं। और फोर्थ सेंटेंस है why have you called me, why have I, क्योंकि सब्जेक्ट ये जो ऑब्जेक्ट है ये सब्जेक्ट बन गया, why have I been called by you, ठीक है, क्योंकि जो पास्ट जो प्रेजेंट परफेक्ट होता है वो हैव बीन हैज बीन के साथ में बन जाता है। अब दोस्तों हम बात करेंगे आगे मॉडल ऑक्सिलरीज जो वाले सेंटेंसेस होते हैं उनको passive voice कैसे बनाया जाता है। ठीक है, जो मॉडल ऑक्सिलरीज होते हैं उनमें मॉडल ऑक्सिलरीज के साथ में बी को लगा देते हैं प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म को यूज कर देते हैं। जैसे सेंटेंस है हमारा, you must send a reply, तुम्हें जवाब देना चाहिए था, तो a reply must be sent by you, a reply must be sent by you. तो यहाँ पर इसमें हमने जैसे यहाँ बताया बी को बढ़ा देते हैं, तो ये बी को हमने बढ़ा दिया और passive voice में कन्वर्ट कर दिया। He ought to help her, तो शी, हर का जो ऑब्जेक्ट है active voice का, ये सब्जेक्ट बन गया, she ought to be helped by him. तो इस तरीके से हमारी one class active and voice, active and passive voice खल्लास। तो ये हमारा समाप्त हो जाता है। और अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं, ठीक है। तो इसी के साथ मैं ankit sharma विदा लेता हूँ, फिर मिलता हूँ legal language के अगले किसी टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। सो थैंक यू.